हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि किसी पार्टिकुलर स्टॉक्स में कैसे आप टॉप को आइडेंटिफाई कर सकते हैं जब TOP FORMATION हो रहा हो, या फिर TOP FORMATION होने के जस्ट बाद आप कैसे उसको आइडेंटिफाई करके उस मूव से आप प्रॉफिट बना सकते हैं। इस वीडियो में हम कुछ टिप्स एंड ट्रिक देखेंगे, उसके जरिए हम TOP FORMATION को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और अगर आपने सही टाइम पे TOP FORMATION को आइडेंटिफाई कर लिया तो वहाँ पे हम ट्रैप से बच सकते हैं और वहाँ पे हम प्रॉफिट भी बना सकते हैं। सो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए हैं और देख सकते हैं ये आपका वेदांता का डेली चार्ट है। अगर यहाँ पे हम टाइम फ्रेम की बात करें तो यहाँ पे आप daily chart, 4 hour chart, 2 hour chart और आवरली चार्ट, इन सारे टाइम फ्रेम का चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। आवरली चार्ट से नीचे नहीं जाना है क्योंकि यहाँ पे हमें थोड़ा सा मैच्योर कैंडल चाहिए। आवरली चार्ट से नीचे जाएंगे तो कैंडल में उतना मैच्योरिटी हमें देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए यहाँ पे हम आवरली चार्ट से नीचे नहीं जाएंगे। सबसे पहले हम डेली चार्ट में एग्जाम्पल देखते हैं, फिर हम एक और आवरली चार्ट में भी एग्जाम्पल देखेंगे। तो यहाँ पे आपको थोड़ा ध्यान से समझना है। देखिए, सबसे पहले आपको पॉइंट बाय पॉइंट देखना होगा। सबसे पहला पॉइंट क्या है कि वॉल्यूम आपका एक बराबर हो, निगेटिव वॉल्यूम हो या फिर वॉल्यूम स्लाइटली कम हो रहा हो, इसके बावजूद भी प्राइस देख सकते हैं इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, मतलब प्राइस ऊपर जा रहा है, उसको वॉल्यूम के तरफ से जो सपोर्ट मिलना चाहिए वो सपोर्ट इसको नहीं मिल पा रहा है। तो पहला पॉइंट ये है कि प्राइस आपका ऊपर जाना चाहिए जिसको वॉल्यूम की तरफ से सपोर्ट नहीं मिलना चाहिए। पहला पॉइंट ये हो गया। उसके बाद हम देखेंगे कि आपका, उसके बाद अगर हम दूसरे पॉइंट की बात करें तो स्ट्रॉन्ग ग्रीन वॉल्यूम होने के बावजूद भी प्राइस ज़्यादा ऊपर नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे देखिए कितना ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग ग्रीन वॉल्यूम है और इसके बावजूद भी यहाँ पे अगर आप प्राइस देखें तो देख सकते हैं ज़्यादा कोई बिग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन नहीं किया। इनफैक्ट इससे कम वॉल्यूम आपका यहाँ पे है और देख सकते हैं इतना ज़बरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया है। इससे ऑलमोस्ट डबल वॉल्यूम है, लेकिन कैंडल के साइज को देखें तो इसका हाफ कैंडल का फॉर्मेशन किया है ये वाला। तो ये दिखा रहा है कि ज़्यादा पॉजिटिव वॉल्यूम होने के बावजूद भी प्राइस ऊपर नहीं जा रहा। मतलब यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पे हमें क्लियर कट रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। और ये रिजेक्शन किसके द्वारा देखने को मिल रहा है? रिजेक्शन देखने को मिल रहा है बायर्स के द्वारा। यानी प्राइस अपसाइड की तरफ जाने को तैयार नहीं है, यानी अपसाइड की तरफ हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है। तो दूसरा पॉइंट हमारा ये हो गया कि पॉजिटिव वॉल्यूम होने के बावजूद भी प्राइस ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहा है। उसके बाद हम क्या इंतजार करेंगे, एक निगेटिव वॉल्यूम का इंतजार करेंगे, एक बिग निगेटिव वॉल्यूम का इंतजार करेंगे और वहां पे हमें अच्छा खासा गिरावट दिखना चाहिए, या फिर कम निगेटिव वॉल्यूम में भी बिग गिरावट का हम वेट करेंगे, थोड़ा सा बिग रेड कैंडल का हम वेट करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस कैंडल पे देखिए, यहाँ पे आपका क्या हुआ है, ज़्यादा निगेटिव वॉल्यूम नहीं है, छोटा सा निगेटिव वॉल्यूम है, लेकिन यहाँ पे इस रेड कैंडल का साइज देखिए, जितना इस ग्रीन कैंडल का साइज है या फिर इस ग्रीन कैंडल का साइज है जो कि इस वॉल्यूम पे बना है, वॉल्यूम इसके लगभग तीन गुना कम है, लेकिन उसी साइज का कैंडल यहाँ पे फॉर्मेशन किया है रेड कैंडल। अब हमें ये कंफर्म कर दिया है क्या कि यहाँ पे टॉप का फॉर्मेशन हो गया है। बस यहाँ पे हमें तीन पॉइंट फोकस करना, वापस से रिपीट कर देता हूं। वॉल्यूम आपका कम होना चाहिए, नेगेटिव वॉल्यूम होना चाहिए, उसके बावजूद भी प्राइस आपका स्लाइटली ऊपर की तरफ जाना चाहिए। उसके बाद पॉजिटिव वॉल्यूम आने के बावजूद भी क्या होगा, प्राइस आपका ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा। तीसरा पॉइंट कि स्लाइटली निगेटिव वॉल्यूम आने के बाद हमें बिग ड्रॉप दिखना चाहिए प्राइस में, जो कि हमें कहां पे देखने को मिला है, जो कि हमें इस कैंडल पे क्लियर कट देखने को मिला है। उसके बाद हम इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेंगे। अब जैसे ही प्राइस इस कैंडल के लो को ब्रेक करके नीचे आएगा, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं और यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे वो 300 करीब यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे नीचे साइड की तरफ गिरा। पहला टारगेट प्राइस हमारा होगा ये लेवल 280। उसके बाद आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए भी बिग प्रॉफिट बना सकते हैं, या नहीं तो अपने हिसाब से जहां पे आपको दो तीन चार परसेंट दस परसेंट का प्रॉफिट मिल जाता है वहां पे आप बुक कर सकते हैं, क्योंकि प्राइस यहां से 300 से ऑल द वे कहां तक आया है, 220 के लेवल तक आया, इनफैक्ट 210 के लेवल तक आया। तो यहाँ पे हमने काफ़ी अर्ली ये जो TOP FORMATION था इसको आइडेंटिफाई कर लिया और इसको ना सिर्फ आइडेंटिफाई किया बल्कि इसके बेसिस पे हमने ट्रेडिंग पोजीशंस भी इनिशिएट किया और यहाँ से हमने प्रॉफिट भी बनाया है। और ये प्रॉफिट देखिए कितने दिनों मिला। सबसे पहले अगर हम पहला टारगेट की बात करें तो आपका फोर डेज में ही फर्स्ट टारगेट प्राइस हिट हो गया। अगर हम यहाँ पे सेकंड टारगेट प्राइस की बात करें जो कि आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल भी बनता है 250 करीब, वो भी हमें उसके नेक्स्ट डे ही देखने को मिल गया था। और इनफैक्ट आपका ऐसे ही करके 220 करीब भी आपका next three to four trading sessions में आया था। और जैसे प्राइस यहाँ पे रुका है हम यहाँ पे भी क्या कर सकते हैं, अपना सेल पोजीशन से एग्जिट ले सकते हैं। और वेदांता स्टॉक्स आपका एफ एन ओ में है तो यहाँ पे आप फ्यूचर्स या फिर ऑप्शंस में आसानी से ट्रेड कर सकते हैं। और इसके बेसिस पे आप चाहो तो 300 के स्ट्राइक प्राइस वाला पुट ऑप्शंस भी यहाँ पे आप बाई कर सकते हो। तो ऑप्शंस और फ्यूचर्स सब में यहाँ पे ट्रेड किया जा सकता है। तो इस तरीके से आप टॉप को आइडेंटिफाई कर सकते हो। यहाँ पे अब हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अब हम एग्जाम्पल लेते हैं एसबीआई और यहाँ पे हम आवरली चार्ट ले रहे हैं। तो यहाँ पे भी जो क्राइटेरिया मैंने बताया था सेम चीज को आइडेंटिफाई करना है। तो सबसे पहले देखिए आपका क्या है, यहाँ पे अच्छा खासा पॉजिटिव वॉल्यूम है, जबरदस्त ग्रीन कैंडल फॉर्म किया, लेकिन इससे बहुत कम पॉजिटिव वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिला। फिर भी हमें इसी तरह का बिग साइज का ग्रीन कैंडल देखने को मिला है। इनफैक्ट इससे भी ज़्यादा यहाँ पे हमें कैंडल का साइज दिख रहा है। अब उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे थोड़ा सा वॉल्यूम कम हुआ लेकिन प्राइस आपका वहीं पे रुका हुआ। अब एक और चीज़ है कि यहाँ पे देखिए दो ज़बरदस्त आपका ग्रीन वॉल्यूम आया ज़बरदस्त, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस ऊपर नहीं गया है। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे सेटिस्फाई हुआ कि वॉल्यूम कम होने के बावजूद भी प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है। तो पहला पॉइंट यहाँ पे सेटिस्फाई हो गया। दूसरा पॉइंट कि ज़्यादा वॉल्यूम होने के बावजूद भी प्राइस अपसाइड की तरफ नहीं जाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे इससे काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम है, लेकिन यहाँ पे कैंडल का साइज इन दोनों से बहुत छोटा है, बॉडी साइज बहुत छोटा है। डैट मीन्स तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे TOP FORMATION का हमें हिंट मिल रहा है। बस हमें एक और पॉइंट से इसको कंफर्म करना है। और यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे हमें रिजेक्शन क्लियर कट देखने को मिल रहा है। और रिजेक्शन किसके द्वारा देखने को मिल रहा है, क्लियर कट बायर्स के द्वारा रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। मतलब ऊपर में इस पॉइंट के लेवल पे हमें एक रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है जिसके ऊपर बायर्स बाय करने को तैयार नहीं है। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आते आते क्या हो रहा, बायर्स यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं, वीक हो रहे हैं। अब जैसे ही बायर्स वीक होंगे, यहाँ पे जो आपके सेलर्स हैं वो क्या करेंगे, वो यहाँ पे स्ट्रांग होना स्टार्ट करेंगे। अब सेलर्स के स्ट्रेंथ का आइडिया हमें कहाँ से मिलेगा वो हम आगे चेक करेंगे, लेकिन उससे पहले तीसरा पॉइंट हम देखना चाहेंगे। यही तीसरा पॉइंट बताएगा कि सेलर्स स्ट्रांग हुआ है या नहीं हुआ। हमें क्या चाहिए, रेड वॉल्यूम चाहिए, जहां पे बिग कैंडल चाहिए। अब यहाँ पे देखिए अच्छा खासा रेड वॉल्यूम है, लेकिन यहाँ पे अगर हम रेड कैंडल के साइज को देखें तो साइज ज़्यादा बिग नहीं है। हमें थोड़ा सा बिग साइज का रेड कैंडल चाहिए। अब उसके बाद यहाँ पे भी वॉल्यूम देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे जो बॉडी है रेड कैंडल का काफ़ी छोटा है। तो यहाँ पे हम और इंतजार करेंगे और देख सकते हैं यहाँ पे एक बिग रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा है, यानी लगभग वॉल्यूम इसी के बराबर है, लेकिन कैंडल का साइज देखिए, यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे ग्रीन कैंडल का साइज देखिए और इस रेड कैंडल का साइज देखिए, लगभग आपका बहुत का अंतर है, लेकिन वॉल्यूम एक जैसा ही है। तो ये हमें कंफर्म कर दिया ये कैंडल के बाद कि मार्केट अब किसके कंट्रोल में आ गया, सेलर्स के कंट्रोल में आ गया। अब हमें इसी पॉइंट का वेट करना है और यही परफेक्ट एंट्री पॉइंट बनेगा सेल साइड की तरफ। कोई भी बिग रेड कैंडल के बिना यहाँ पे अगर हम एंट्री लेते हैं तो हम ट्रैप में फंस सकते हैं और ऐसे सिचुएशन में ट्रैप में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। इसलिए जो थर्ड पॉइंट है वो काफ़ी क्रूशियल है और वही हमारा डिसीजन मेकिंग पॉइंट है और वही हमें बताता है कि मार्केट सेलर्स के कंट्रोल में आया या नहीं आया। जब सेलर्स के कंट्रोल में आएगा तभी हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस पर्टिकुलर लेवल पे लगभग आपका यहाँ पे 536 के करीब यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। और अगर हमें ऑप्शंस में ट्रेड लेना है तो 550 के पुट ऑप्शंस के स्ट्राइक प्राइस को बाई कर लेंगे। अगर ये स्ट्राइक प्राइस होगा तो, नहीं होगा तो नियरेस्ट आप ले सकते हैं। उसके बाद इस कैंडल का जो हाई बनेगा ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फर्स्ट टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो ये बनेगा, सेकंड टारगेट प्राइस हमारा देख सकते हैं ये लेवल बनेगा जिसको भी इसने आसानी से हिट कर दिया है। और उसके बाद प्राइस थोड़ा सा ऊपर भी गया लेकिन हमारे स्टॉप लॉस से बहुत नीचे ही था, फिर प्राइस आपका नीचे है और अच्छा खासा प्रॉफिट दिया। देख सकते हैं ऑल द वे प्राइस 536 से कहाँ पे आया आपका 520 के लेवल तक आसानी से आया। मतलब यहाँ पे आपका 16 पॉइंट का गिरावट दिखा है। 16 पॉइंट का गिरावट का मतलब है लगभग तीन परसेंट का डाउनफॉल मूव देखने को मिला और तीन परसेंट का डाउनफॉल मूव सफिशिएंट होता है। ऑप्शंस में ट्रेड करेंगे फिर भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा, फ्यूचर्स में ट्रेड करेंगे फिर भी अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो देख सकते हैं इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, टॉप को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और यहाँ पे दो बेनिफिट हो रहा। सबसे पहले जो टॉप को अगर आप नहीं आइडेंटिफाई करेंगे तो इस पार्टिकुलर टाइम पे या इस सिचुएशन में आप बाई करके यहाँ पे ट्रैप में फंस सकते हैं। तो सबसे पहला काम करें, आप यहाँ पे ट्रैप को अवॉइड करें, यानी आप काफ़ी हद तक लॉस को अवॉइड कर रहे हैं। और इस लॉस को आप किस में कन्वर्ट करें, इस लॉस को आप प्रॉफिट में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो मैं अपने वीडियो के जरिए डिफरेंट तरीका बताता हूँ जिसके जरिए आप लॉस को अवॉइड कर सकते हैं और उस लॉस को प्रॉफिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, जहां पे हमने टॉप आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस बताया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।